45 दिन से अप्रहत संत बहादुर को पुलिस ने किया बरामद। खुख्यात अप्राधी और जेल से फरार बलविंदर पकड़ा गया। अलावा मध्ध प्रदेश के कई जिलों की पुलिस के अलावा यूपी और बिहार की पुलिस भी सक्रिय थी। हम आपको बता दें कि 23 जुलाई को संत बहादुर सिंग का अपहरन गुड कस्पे के पास पे हुआ था और उसके बाद यह अपहरन कांड पुलिस के लिए एक चु उसरे के साथ मिलकर काम कर रही थी। पकड़ा गया अपरादी दो बार जेल से फरार हो चुका है। इस पर पचास जयर का इनाम भी था। रिवा पुलिस की सांदार काम्याबी से सीधी का संत बहादूर अगले कुछ दिनों में 45 दिन बाद अपने घर पर होगा। इस बारे अब पर नाम आज अपने अपने बच्छों का फीज बांदक लेए तो फिर वापस जाते समय गरने पहुंचा है। तो अगला दें उसका गाड़ी जो है विर्जापूर ने जाने डाड़ी जो है। जिलार रीवा का बॉडर है वहाँ पर लावारे सारत में मिली थी और उनके परिवार वालों ने जैसे ही सूचना पोलिस को दिया था तो रीवा पोलिस ने उनिवस्टी टाना में आपरात कायम करके इसका मिलेचना प्राणव किया था उसके दिन बाद लगातार इनके परिवार जनों को अलग-अलग मोबाईल से ओल आते रहें अलग-अलग स्तानों के गुलाते रहें मगर हर स्तान के पोलिस भी मौजूद रही है सिविल ड्रेस में और अन्या सभी संबंदित जिलें जाजा तर बुला रहे थे उन सभी पोलिस दिक्षकों का मदद लेते रहें हम लोग आईजीस से भी संपर पर रहा तो इसमें अलग-अलग स्तान को गलाया था तो उसी तरह बीच पर रही पें को रही पर रेल बैच के यहां पर हम लोग आपको कॉल करेंगे और रेल वे ट्रैक के यहां पर अपर आपम लोग पूंचा देगे इस कपड़ों से और ऐसे आपको प्रुमाल या कुछ दिकाएँ गे तो आप 40 लाग का रुपय का बैग इनको यहां पर और हमारे पास देल ट्रेन से फेक देना और हम लोग फिर आपका बच्चे को स्रक्षित ज़र पहुंचा देंके यह वापत जा रहे हैं कि अपने वाइट कर रहनों गाड़ी को स्वेम ड्राइब करते हैं वापत जा रहे हैं और कोड़ जॉल प्लाजा क्रास करने के बाद इनका दुपहर में लगबद एक वज़े अपरण हो गया और उसके अगले दिन इनका वाहन लवारी सबस्था में जिला विर्जापुर अंतर का चुना नाम की जगाए पर खड़ा पाया गया था इस सुचना पर खाना पिश्विजाले में अपरण का अपराद पंजीबत करने में लिया गया था उसके बाद से ही इनके परिवार के पास इनके परिजनत्वारा बताया गया कि चालीस नाग उपैर फिरौती के रूप में देने की मांग आ रही थी फोन के दुआ और अलग जगाओं पर उनको वो पैसा लेकर के पुलाया जा रहा है इस सबंद्वनु संदान के बाद दो तथी याथ हुए वो पता चला कि लगवग छे राजियों में ऑपरेट करने वाला अंतर राजी गिरोग जिसमें मधिप्रदेश, महराष्ट, उक्तरप्रदेश, बिहार, ज खारखंड और प्रश्टिम बंगार इन शे राजियों में ऑपरेट करने वाली इंटरिस्टेट के द्वारा यह रटना कालित की गई इस गिरोग का हुची सर्गना बलिंदर सिंगी, पिता तपेश्वर सिंगी, जो कि विहार के और अगाबाद जिने का रहने वाला है, यह इस गिरोग का मुझकी सर्गना है, यह इन दौर में 2007 में एक अन्य अपरन के केस में इसकी गिरफतारी हुई थी, इसे सजा हुई थी, यह उज्जैन जेल में उस समय बंद रहा थी, और उसके बाद यह प्रीवा जेल में दिसंपर 2014 में यह ट्रांसफर उपर आया था, जहा जहां से 27 में 2012 में फरार होता है, तब से यह लगातार फरार चलता है, मध्य पदेश में इसके उपर 50,000 रुपए का इनाम था, केस का मुख्य सर्गना थी